नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोग के साथ ऐसा fish curry लेकर आए हैं जो आप एक बार बना लीजिएगा तो उंगलियां चाटते रह जाइएगा। बहुत ही अनोखे तरह से हम बनाएंगे आप लोग के साथ ये रेसिपी, बहुत टेस्टी होता है। ग्रेवी वाली fish curry है, देखिए कितनी लाजवाब हुआ है। इसको हम सर्व कर रहे हैं, देखिए ग्रेवी भी कितना अच्छा हुआ है और फिश भी अंदर तक पूरा फ्राई किए हम। तो ऐसे fish curry अगर पूरा आप लोग को वॉच करना है तो मेरे वीडियो को देखिए। और चलिए आप लोग के साथ मैं अनोखे तरह से बहुत ही चटपटा टेस्टी वाला fish curry का रेसिपी बना करके दिखा रही हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फिश को अच्छे पानी से अच्छे से साफ से धो करके देखिए हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाले हैं और हल्दी मिर्चा नमक डाल करके इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अदरक लहसुन डाले हैं, फिर एक बार रिपीट कर देते हैं, मिर्चा पाउडर हल्दी पाउडर, इससे हम मिक्स कर देंगे। थोड़ी देर के लिए छोड़ दिए थे। तो चलिए चूल्हे पे चढ़ाते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में डालते हैं सरसों का तेल। सरसों के तेल में हम फिश को करक तलेंगे, जिससे फिश ग्रेवी में टूटेगा भी नहीं और इसका टेस्ट उभर करके आता है। तो देखिए दोस्तों, हम डाल लिए हैं कढ़ाई में सरसों का तेल। इसमें हम एक चम्मच नमक डाल देंगे। ये भी एक ट्रिक है जिससे फिश मेरा नीचे चिपकेगा नहीं। कितना लोग का फिश फ्राई करते समय नीचे चिपक जाता है, तो नमक डाल देने से फिश चिपकता नहीं है। तो ऐसे आप लोग फिश को फ्राई कीजिएगा। देखिए नमक डाल करके हम मिला देते हैं इसको, जिससे फिश चिपकता नहीं है। और तेल को आराम से हम गर्म होने देते हैं। तेल पूरा हीट हो जाएगा। जितना गर्म होगा तेल फिश फ्राई कीजिएगा चिपकेगा नहीं। तो सबसे पहले फिश का हम सर फ्राई करेंगे, मुंडी फ्राई कर लेते हैं, करक तलेंगे दोनों तरफ से। देखिए मुंडी को हम डाल लिए हैं दोनों तरफ से, इनको करक गोल्डन ब्राउन हम कर लेंगे पूरा। देखिए फिश का मुंडी हम डाल दिए हैं और इसको दोनों तरफ से करक होने तक हम इनको अच्छे से फ्राई करेंगे। तो ऐसे आप लोग बनाइएगा fish curry, तो बहुत टेस्टी होता है। पहले हम मुंडी को फ्राई कर लेते हैं अच्छे से करक सा। तो देखिए एक तरफ से हो गया तो दूसरे साइड से भी हम इनको पलट दिए। और देखिए मुंडी फ्राई हो गया है दोनों साइड से, तो इनको हम तेल निचोड़ करके निकाल देते हैं, निकाल लेते हैं मुंडी को। तो देखिए अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम पीस को भी इसमें डाल करके अच्छे से फ्राई कर लेते हैं दोनों साइड से। सारे पीस को हम ऐसे ही जैसे सर को फ्राई किए हैं हम करक तल लेंगे तेल में। तो देखिए तेल पूरा हीट है, इसमें हम और सारे पीस को डाल करके फ्राई कर लेते हैं। देखिए हम फ्राई कर रहे हैं, एक एक साइड साइड से डालते जाएंगे, हम डालते जाएंगे। जितना तेल में चला जाएगा उतना ही हम डालेंगे। तो इसको हम करक तलेंगे दोनों साइड से, जिससे बहुत टेस्टी होता है fish curry. दोनों साइड से तलना है क्रिस्पी होने तक। तो देखिए एक साइड से पक रहे हैं fish curry, दूसरे साइड से भी हम इनको पलट देते हैं। देखिए एक साइड से गोल्डन हो गए हैं, कितने अच्छे पके हैं। दूसरे साइड से भी इनको हम फ्राई करके पका लेते हैं।
तो देखिए फ़िश को हम फ्राई कर लिए हैं, ऐसे ही सारे फ़िश को हम फ्राई कर लेंगे। कड़क तलना है, उनको हम निकाल लेते हैं। साइड में तेल करेंगे और इनको हम निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से आसानी से निकल जाते हैं। अब हम देखिए कितने अच्छे से फ्राई किए हैं फ़िश को। देखिए सारे फ़िश को हम ऐसे ही फ्राई कर कर के कर कर के निकाल लिए हैं। आप लोग के साथ दूसरा भी हम दिखा देते हैं, दूसरा वाला भी जो हम डाले थे फ़िश वो भी हम तल लिए हैं। तेल ज़्यादा है तो इसमें से हम थोड़ा सा निकाल लेंगे, नहीं तो ऊपर तैरने लगते हैं। अब इसमें हम डालेंगे मेथी दाना, एक हरी मिर्च, एक लाल मिर्च खड़ा वाला। और मेथी दाना डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है fishcurry का, तो मेथी दाना हम डाल दिए इसमें। एक हरी मिर्च, एक लाल मिर्च को तोड़ के हम डाल देते हैं इसमें। इसको हम गोल्डन होने देते हैं, सुनहरा कलर आने देते हैं मिर्ची का। अब इसमें हम ऐड करेंगे मसाले को जो हम मिक्स करके रखे थे। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और लाल मिर्च और हल्दी पाउडर को भी डाल देते हैं, अच्छे से फ्राई करेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट और हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर हम इसमें ऐड किए हैं, इनको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। फिर से हम आप लोग को रिपीट कर देते हैं, इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, सरसों का पेस्ट, हल्दी पाउडर, मिर्चा पाउडर हम ऐड किए हैं और इसमें एक काट कर टमाटर को भी हम ऐड करेंगे और मसाले को अच्छे से फ्राई करेंगे। मसाले को अंदर तक फ्राई करना है पूरा, जिसे टमाटर पक जाए। तो देखिए मसाले कितने अच्छे से पक रहे हैं मेरे। ऐसे ही मसाला को फ्राई करना है। जितना मसाला अच्छे से फ्राई होगा फ़िश का टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। तो ऐसे आप लोग fishcurry ज़रूर बनाइएगा। तो ऐसे मसाला को हम फ्राई करेंगे चलाते हुए। देखिए मसाला का कलर कितना प्यारा आ रहा है, आप लोग को हम दिखा देते हैं। हम सरसों वाला मसाला लिए हैं, जिसमें सरसों का पेस्ट है, लहसुन का पेस्ट है, अदरक का पेस्ट है और हल्दी पाउडर, मिर्चा पाउडर है। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो मसाले को अच्छे से फ्राई करेंगे।
देखिए मसाला कितना अच्छा तेल छोड़ रहा है। मसाला मेरा पक गया है। जब मसाला पक जाता है तो साइड साइड से तेल छोड़ने लगता है। तो मसाले को हम पास से आप लोग को दिखा देते हैं कितना प्यारा कलर आया है। इसमें हम ग्रेवी के अकॉर्डिंग पानी ऐड करेंगे। देखिए ग्रेवी के अकॉर्डिंग हम पानी इसमें ऐड कर लिए हैं। ऐसे ही इनको हम चला देते हैं जिससे मसाले मिल जाए ग्रेवी में। तो देखिए ग्रेवी तो हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे जिससे इसमें उबाल आ जाए। तो देखिए साइड साइड से उबाल आ गया तो इसमें हम डालेंगे कटी हुई धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डालने से टेस्ट अच्छा आता है, आपके पास हो तो डालें, नहीं हो तो कोई बात नहीं। हेलो। तो ग्रेवी में हम उबाल आने देते हैं। देखिए ग्रेवी में कितना अच्छा उबाल आया है। तो इसमें हम फ्राई किए हुए पीस को एक एक करके डाल देते हैं। एक एक करके हम फ्राई किए हुए पीस को डाल देंगे इसमें। देखिए साइड साइड से हम डाल देंगे। एक एक पीस को हम साइड साइड से डाल दिए, मुंडी को भी डाल दिए। आप लोग को जितना ग्रेवी चाहिए उतना डाल सकते हैं। मुझे कम ग्रेवी ग्रेवी चाहिए था तो हम कम ही डाले हैं। देखिए कितना अच्छा से सब पीसेस इसमें डला गए। इनको ढक के हम थोड़ी देर के लिए पकाएँगे। तो देखिए fish curry हम ढक के पका लिए हैं। कितना अच्छा ग्रेवी हुआ है, फिश भी कितना मस्त हुआ है। तो इनको हम सर्विंग बॉल में निकाल लेते हैं। देखिए सर्विंग बॉल में इनको हम निकाल लेते हैं। सारे फिश को हम सर्विंग बॉल में इसी तरह निकाल लेंगे। देखिए कितना टेस्टी बना है fish curry. तो अगर आप लोग को देखिए इस तरह से fish curry बनाना होगा तो मेरी वीडियो को फुल वॉच कीजिए और आप लोग भी बनाइए। देखिए पास से आप लोग को दिखा देते हैं कितना टेस्टी बना है। तो इन्हें हम सर्व कर लेते हैं एक कटोरी में। देखिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। आप लोग को ऐसे fish curry बना के ज़रूर खाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है। तो इनको हम एक कटोरी में सर्व कर लेते हैं।
देखिए कितना मस्त सा बना है fish curry. इसको एक कटोरी में हम सर्व कर लेते हैं। देखिए पीस कितना अच्छा अंदर तक पका है और ग्रेवी का भी टेक्सचर कितना अच्छा आया है। तो इन्हें हम कटोरी में सर्व करते हैं। देखिए मुंडी को भी हम निकाल लेते हैं। तो अगर आप लोग को मेरे fish curry की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.